नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV में। मैं हूं मोहम्मद फातेह टीपू। संसद अपने नए सांसदों के स्वागत के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस वक्त हमारे साथ हैं बांसवाड़ा डूंगरपुर से सांसद Rajkumar Roat जी। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका Sansad TV में कि देश की जनता ने आपको पहली बार चुन करके देश की संसद में भेजा है।
Thank you.
अगर मैं आपसे आपकी प्राथमिकताओं के बारे में जानना चाहूँ तो किन प्राथमिकताओं को आप शामिल करना चाहेंगे अपने एजेंडे में?
ओके, आपके चैनल के माध्यम से सारे दर्शकों को मेरी ओर से जोहार। मेरे निर्वाचन क्षेत्र जो बांसवाड़ा डूंगरपुर का रहा है, जिन लोगों ने मुझे आज यहाँ तक पहुँचाया है उनको भी धन्यवाद देना चाहूँगा। आप सबको भी धन्यवाद। प्राथमिकता अनेक है। पहली बार सांसद बन के मैं इस सदन में आज प्रवेश किया है। वर्तमान जो देश के अंदर जो परिस्थितियां बनी हैं और जो हमारा इलाका है, जैसे कि ट्राइबल इलाके से मैं आता हूँ, ट्राइबल रिजर्व सीट से आता हूँ, आज भी हमारे आदिवासी इलाके के अंदर मूलभूत जो सुविधा है उन सुविधाओं से आज भी आदिवासी समाज का इनके कटा हुआ है। तो मेरी प्राथमिकता रहेगी कि मेरे क्षेत्र के अंदर मैं एजुकेशन में क्रांति लाऊं और साथ ही लंबे समय से ट्राइबल इलाके के अंदर आदिवासी समाज जल जंगल जमीन की लड़ाई को लेकर लड़ता आया है। तो जो संवैधानिक जो प्रावधान है, जैसे कि शेड्यूल फाइव शेड्यूल सिक्स का जो प्रावधान है संवैधानिक, इन प्रावधानों को इस सदन के माध्यम से मैं धरातल पर लागू कराऊं, ये मेरी प्राथमिकता रहेगी। बाकी देश में अगर देखें, हालांकि दिखता कुछ और है, देश के कई कोनों में अलग अलग स्थितियां हैं। आज भी आदिवासी इलाके के अंदर कुपोषण की समस्या बहुत तेजी से बढ़ रही है। हम लोग विकास की बात कर लेते हैं, देश प्रगति कर रहा है ये भी बात कर लेते हैं, लेकिन देश के कई कोनों में कई हिस्से ऐसे हैं जहां पर स्थिति बहुत भयंकर होती जा रही है, मतलब सुधर नहीं रही है और भयंकर होती जा रही है। तो हमारे आदिवासी इलाके में जो कुपोषण बढ़ रहा है तेजी से, उसको लेके मैं इस सदन में काम करूंगा।
राजकुमार जी, मैंने देखा कि आप भारत आदिवासी पार्टी से जीत करके आए हैं। बहुत कम उम्र है इस पार्टी की, लंबी चुनौती थी आपके सामने और ढाई लाख से ज़्यादा मार्जिन से भी आपने सामने वाले को परास्त किया। कितनी बड़ी चुनौती आप इसको मानते हैं कि जिस तरीके से आपने कैंपेन किया, प्रचार किया, कम उम्र है आपकी, रणनीति आपकी क्या रही, इसके बारे में थोड़ा संक्षेप से आप बताइए। आप
मैं पिछले विधायक रहा, मैं पहले सेकंड बार फिर विधायक बना, तो मेरे विधायक का जो पिछला कार्यकाल था, मैंने दिल से लोगों के लिए काम किया, यूथ के लिए काम किया। और जो हमारे ट्राइबल इलाके से गुजरात में पलायन होता है, बेरोजगारी बहुत तेजी से बढ़ रही है और उसके मजदूरी के लिए पलायन गुजरात होता है, तो उस पलायन को रोकने के लिए हमने प्रयास किया। तो इसी वजह से लोगों ने हमें आज इस स्तर तक पहुंचाया है।
अभी आपने छः सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे, आने वाले समय में क्या आपको लगता है कि पूरे राजस्थान में आप उम्मीदवार उतारेंगे, फिर राष्ट्रीय स्तर पर भी क्या आप सोच रहे हैं इस दिशा में?
बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग <coughs> हम लोग आने वाले समय में मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, उधर पंजाब, सभी इलाकों में हम लोग हमारी पार्टी को तरीके से आगे प्रचारित करके लगभग आने वाले समय में हम चार से पांच स्टेटों में काम करेंगे।
बाकी बांसवाड़ा डूंगरपुर की जो जनता है जिसने आपको चुन करके देश की संसद में भेजा है, उसके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे Sansad TV के माध्यम से?
मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि जिस उम्मीदों से आपने मुझे जिता के भेजा है, मैं कहीं पर भी रहूं, मैं उन उम्मीदों पर खरा उतरूंगा और आज तक जो नहीं हुआ है इस तरह से बांसवाड़ा डूंगरपुर के अंदर काम करना चाहेंगे। बहुत शानदार तरीके से बांसवाड़ा डूंगरपुर की जनता के लिए, यूथ के लिए, बच्चों के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए बहुत शानदार तरीके से काम करेंगे और मुझे खुद पे विश्वास है कि बेस्ट तरीके से काम करेंगे।
तो आपने देखा कि Rajkumar Roat साहब जो कि पूरी तरीके से जोश और उत्साह से लबरेज हैं, युवा सांसद हैं, इसके पहले दो बार विधायक भी रहे हैं। इनका मानना है कि आने वाले समय में डूंगरपुर बांसवाड़ा की जो तस्वीर है सही मायने में वो बदलने के लिए दृढ़ संकल्पित नजर आ रहे हैं। कैमरामैन सरोज दास के साथ मोहम्मद फातेह टीपू, Sansad TV.